Hello student, welcome to our channel topper me. This is an online learning platform. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि Maharashtra State Board की जो मैथमेटिक्स सब्जेक्ट है उसका चैप्टर वन, ठीक है। इसमें जो स्पेसिफिकली जो होने वाला है वो होने वाला है जो इसकी अभी डायग्राम आई वही होने वाला है। जैसे कि Irrational number को आप number line पे किस तरह से प्लॉट करेंगे, ठीक है, किस तरह से प्लॉट करेंगे, क्योंकि वो Irrational number है, अंडर रूट वाला है, अंडर रूट टू है, तो वो Irrational number है, तो उसको प्लॉट कैसे करेंगे वो तो हम लिख नहीं पाते ना ठीक तरह से, तो उसका एग्जैक्ट नंबर क्या है, तो उसी की जो प्रोसीजर है बुक में दी हुई मैंने एक्सप्लेन करके आप मैं आपको बताऊंगा। आपको बस उसको देखना है, स्क्रीनशॉट निकालना है और आपके बुक में लिख लेना है। इतना सिंपल है, इतना सिंपल है, ठीक है। तो आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट। अगर आपने आ, इसके अभी ये सिक्स नंबर का लेक्चर है, अगर आपने फाइव लेक्चर नहीं देखे तो प्लीज जाके देख लीजिए, इसके वन बाय वन करके वहाँ पे भी अच्छी तरह से एक्सप्लेनेशन किया हुआ है। तो ये हुआ था लास्ट लेक्चर में, ठीक है, तो आप विजिट करके देख लीजिए। कुछ वीडियोज है जैसे कि इंपॉर्टेंट वीडियोज है आपके लिए, एंगल्स हो गए, Test of Divisibility हो गया और Science का एक सेल का है, तो आप वो भी विजिट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने सबकी लिंक दे दी है, अगर आपको नहीं मिलता है तो चैनल पे जाइए, वहाँ पे तो सभी वीडियोस दे दिए है, ठीक है। आइए शुरुआत करते हैं Irrational number से। Irrational number को समझने से पहले आपको rational number क्या है वो समझना पड़ेगा, तो उसकी मैंने डेफिनेशन विथ प्रॉपर पॉइंट्स आपके लिए दे दिए हैं, वो आप पहले समझ लीजिए। जैसे कि मैं शुरुआत करता हूँ इसके, ये हो गया आपके rational number, ठीक है। rational number क्या होता है और Irrational number क्या होता है, पहले इसका डिफरेंस जान लेते हैं, उसके बाद वो प्लॉट कैसे किए जाएंगे वो देख लेते हैं। तो rational number क्या है, simply a number which can be written in a P by Q form. ये पी बाय क्यू फॉर्म में जो भी नंबर लिखा जाता है that is called a rational number, ठीक है, वो rational number होता है। पी बाई क्यू फॉर्म मतलब वन बाय टू जैसे हम लिखते हैं फ्रैक्शन में, सिंपली अगर इसको बोलेंगे मैथमेटिकल लैंग्वेज में तो फ्रैक्शन में अगर कोई नंबर लिखते हैं तो वो हो जाता है आपका rational number. लेकिन rational number और Irrational number किस तरह से पहचाने जाएंगे, तो रैशनल जो नंबर जो होता है ना वो टर्मिनेट होता है आफ्टर डेफिनेट डेसिमल एक्सप्रेशन। जैसे कि एग्जांपल है, इसको मैं आप यहाँ यहाँ पे सॉल्व करके दिखाता हूँ, ट्वेंटी फाइव बाय फोर, इसको हम सॉल्व करेंगे तो आपको क्या मिलेगा ट्वेंटी फोर और यहाँ पे मिलेगा वन। तो इसको आप अब ये फोर से तो डिवाइड होगा नहीं, तो आप डेसिमल पॉइंट दोगे, उसके बाद यहाँ पे जीरो, फिर टू, यहाँ पे मिलेगा एट और बाकी ये ट्वेंटी टू का हो जाएगा, यहाँ पे फिर से ट्वेंटी कर दीजिए और यहाँ पे फोर इंटू फाइव किया तो ये आ गया आपका जीरो जीरो। तो ये क्या हो गया, डेफिनाइट एक समय के बाद ये क्या हो गया, ये टर्मिनेट हो गया। अब इसके आगे कुछ नहीं आएगा, है ना, ये जो आपका क्वेश्चन है इसके आगे कुछ भी नहीं आएगा, तो ये टर्मिनेट हो गया। इसलिए इसलिए 25 बाय फोर क्या है, ये rational number, क्योंकि उसने फर्स्ट कंडीशन सेटिस्फाई कर दिए। अगर कोई टर्मिनेट नहीं होता है, जैसे कि ये नेक्स्ट वाला एग्जांपल है, जैसे कि ये टेन बाय थ्री है, टेन बाय थ्री है, तो इसको आप डिवाइड करोगे टेन बाय थ्री से, तो थ्री थ्री सा क्या हो जाएगा आपका नाइन हो जाएगा, यहाँ पे बचेगा वन, तो वन के लिए डेसिमल पॉइंट फिर से, तो ये अगेन थ्री आपको लिखना पड़ेगा, नाइन आएगा, ठीक है, अगेन टेन आएगा। तो ये टर्मिनेट नहीं होगा लेकिन ये रिपीटिंग होगा, है ना, टर्मिनेट नहीं होगा लेकिन रिपीटिंग होगा, है ना, तो रिपीट हो रहा है ये, तो ये सेकंड कंडीशन हो गई। तो रिपीट के लिए आप इस तरह से लिख सकते हो या फिर थ्री पॉइंट थ्री और इसको पॉइंट दे सकते हो, जैसे कि ये रिकरिंग हो गया, ठीक है। तो ये दो पॉइंट, अगर ये दो पॉइंट में से कोई भी एक सेटिस्फाई करता है तो वो हो जाएगा, वो हो जाएगा rational number. ये पहला वाला भी rational number है, सेकंड वाला भी rational number है, ठीक है। तो अगर आपको ये समझ में आ गया है तो इसका स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए या फिर इसको सेव कर लीजिए वीडियो को, ठीक है। तो मैं इसको इरेज कर देता हूँ। आइए बढ़ते हैं, अब देखते हैं Irrational number. Irrational number और rational number की डेफिनेशन देख लीजिए, सेम है, ठीक है, सेम है। Both number will be represented in the P by Q form, दोनों भी नंबर जो है पी बाई क्यू फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन क्या होता है, लेकिन Irrational number में जो भी नंबर आता है वो नॉन टर्मिनेटिंग होता है, वो टर्मिनेट तो होता नहीं, साथ ही में वो नॉन रिपीटिंग भी होता है, वो रिपीट भी नहीं होता, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे थ्री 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 रिपीट आया था, वो रिपीट भी नहीं होगा और टर्मिनेट भी नहीं होगा। जैसे हम अगर पाई लेते हैं, पाई की वैल्यू, हाँ, अगर आप अंडर रूट थ्री लेते हैं, अंडर रूट टू लेते हैं, तो ये सब नंबर कौन से हो गए, ये नॉन रिपीटिंग नॉन टर्मिनेटिंग है, इसलिए ये कौन से हो गए, ये हो गए Irrational number. तो अब हमको क्या देखना है, Irrational number को अभी प्लॉट करना है। जैसे कि ये बुक दी है आपको, ये प्लॉट करना है number line में। सिंपली कोई नंबर था, अगर पॉजिटिव निगेटिव, ये ना आपकी number line है, ये वन है, यहाँ पे टू थ्री सो ऑन, ठीक है। इधर negative side negative one, negative two, negative three so on. अगर आपको बोल दिया सिंपली कि वन प्लॉट कीजिए तो आप प्लॉट कर देंगे जल्दी से, ये है आपका वन। अगर बोला आपको थ्री प्लॉट प्लॉट कर दीजिए तो ये प्लॉट कर देंगे यहाँ पे थ्री। अगर बोला माइनस टू कर दीजिए तो माइनस टू। लेकिन अंडर रूट टू कैसे प्लॉट करेंगे, अंडर रूट टू कैसे प्लॉट करेंगे, क्योंकि दो rational number के बीच में इन्फिनाइट Irrational number होते हैं, ठीक है, दो rational number के बीच में, तो आप कैसे प्लॉट करोगे। तो इसलिए आपको ये मेथड अडॉप्ट करनी पड़ेगी, आपको थोड़ा सा ये ज्योमेट्री का बॉक्स वगैरह रेडी रखना पड़ेगा, उसके हिसाब से आपको निकालना पड़ेगा। तो आइए देखते हैं इसको मैं अब क्या करता हूँ, अच्छी तरह से आपके लिए ये सॉल्व करके दिखाता हूँ किस तरह से ये सॉल्व होगा। तो आपको क्या करना है, मैं आपको ये सॉल्व करके दिखाता हूँ। ये आ गया आपका ब्लैंक पेज। तो आपको सॉल्व कैसे करना है देख लीजिए कि एक आपको लाइन निकालनी है, number line. ये आपने number line निकाल ली सिंपली, उस पर एक पॉइंट पे आप क्या कर दीजिए, मार्क कर दीजिए आपका जीरो पॉइंट। तो ये लीजिए, मैंने आपके लिए जीरो पॉइंट मार्क कर दिया, ठीक है, ये हो गया जीरो पॉइंट। और उसके बाद वन आप मेंशन करते हो, वन टू थ्री। तो वन जो है इसका डिस्टेंस अभी फिलहाल कितना है पता नहीं, तो इसको आप क्या बोलेंगे, वन यूनिट बोलेंगे। वन क्या बोलेंगे, इसका यूनिट बोलेंगे, ठीक है। तो इसका डिस्टेंस लेना है आपको, और क्या करना है अब वन के ऊपर क्या करना है, एक परपेंडिकुलर डालना है। परपेंडिकुलर कैसे होता है, परपेंडिकुलर कैसे होता है, परपेंडिकुलर होता है आपका राइट एंगल में, है ना। तो राइट एंगल मतलब आपको सेट स्क्वायर लेना है, सेट स्क्वायर से आपको क्या करना है, उसका परपेंडिकुलर डालना है। तो आपको ये अच्छी तरह से परपेंडिकुलर डाल दीजिए, जैसे कि मैं अभी ये डाल देता हूँ परपेंडिकुलर यहाँ पे, ये मैंने ऐसा, ठीक, अरे यार ठीक है, ये थोड़ा सा गलत हो गया, आपको सीधी लाइन निकालनी है यहाँ पे, ठीक है। तो मैं इसको ट्राई करता हूँ कैसे, ये डिजिटल है ना तो डिजिटल में थोड़ा सा स्लिप आउट हो जाता है, इसलिए थोड़ा सा दिक्कत आती है। तो आपको क्या करना है, मैं थोड़ा सा इसको ट्राई कर देता हूँ इस तरह से, ये आ गया, ठीक है। थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिए इसको। तो आपको तो स्केल से निकालना है, मुझे स्केल से ये निकाल नहीं सकता मैं यहाँ पे, तो आपको स्केल से निकालना है, इस तरह से आपको ये करना है, ठीक है। तो फिर आपको अब क्या करना है, अब नेक्स्ट में क्या करना है, सिंपली ये जो डिस्टेंस है जीरो से लेके वन तक है ना, जीरो से लेके वन तक ये डिस्टेंस आपको लेना है कंपास बॉक्स में। कंपास मतलब जो आपको चॉप करेगा है ना, जिससे आप सर्कल ड्रॉ करते हो वो लेना है। और जो उसका पॉइंट वाला नीडल होता है, नीडल मतलब जो मेटालिक नीडल होता है वो यहाँ पे रखना है, और जो पेंसिल होती है वो यहाँ पे रखनी है। इसके बाद वो पेंसिल इस तरह से ये जो डिस्टेंस है वो परपेंडिकुलर पे आपको क्या करना है, इस तरह से इसे मार्क कर देना है। ये आपने क्या की, मार्क कर दी परपेंडिकुलर से, इसने आपने मार्क कर दी। फिर आपको क्या करना है, ये पॉइंट मिल गया, इस पॉइंट को दे दीजिए आप नाम P, और ये पहले वाली जो लाइन थी परपेंडिकुलर लाइन, इसको आप कर दीजिए लाइन L, ठीक है। और जो ये नीचे पॉइंट था इसको लिख दीजिए A, मतलब इसको नॉमेनक्लेचर कर दीजिए ना, इसको बिना नाम की क्यों रखते, इसको नाम लिख दीजिए, ठीक है। उसके बाद ये क्या हो गया, इसके बाद ये इस वाले पॉइंट को और इस वाले पॉइंट को क्या करना है, आपको ज्वाइन करना है। मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा पेन चेंज कर देता हूँ ताकि आपको समझने में थोड़ी सी आसानी जाए। तो ये मैंने पेन चेंज कर दिया है और ये मैं क्या करता हूँ, अभी ये पॉइंट ज्वाइन कर देता हूँ। तो पेंसिल, आप पेंसिल स्केल निकालोगे पेंसिल और स्केल से तो ये स्ट्रेट लाइन आ जाएगी, ठीक है। इस तरह से ये ट्रायंगल बन जाएगा, जैसे कि ये बन गया है यहाँ पे। अब इस तरह से ये ट्रायंगल बन जाएगा। तो ये हो गया भाई आपका right angle triangle. Right angle triangle जैसे ही आता है तो आपको पता है ये वाला जो है वन यूनिट है इसका डिस्टेंस, ठीक है। और इसी से तो आपने ऊपर ये मार्क किया था, तो ये भी वन यूनिट है, ठीक है। अब निकालना है ये, ये कितना है इसको आपको निकालना है, तो ये कैसे निकालोगे आप, है ना। यहाँ पे जीरो है, इधर क्या है ये वाला पॉइंट इधर माइनस वन है, ये number line के लिए इधर कितना है माइनस टू है। सिमिलरली यहाँ पे कोई कहीं तो भी टू होगा, यहाँ पे थ्री होगा, ठीक है। ये number line कंप्लीट कर दी मैंने। अब निकालना है आपको ये वाला, ये क्वेश्चन मार्क, ये जो ये जो इंक्लाइन लाइन है ये कितनी है, तो आपको इसके लिए पाइथागोरस थ्योरम पता होना चाहिए, पाइथागोरस थ्योरम पता होना चाहिए। जैसे आप पाइथागोरस थ्योरम यूज करते हो, जैसे ही आप पाइथागोरस थ्योरम यूज करते हो तो आपको क्या मिलता है, ये जो OP है वो मिलता है। पाइथागोरस क्या थ्योरम क्या बोलता है, OP square plus equals to क्या है, OA square plus पी ए स्क्वायर, हाँ इसका डिस्टेंस लिखना है। तो अभी फिलहाल ओपी तो पता नहीं, तो उसको आप वैसे के वैसे लिख लीजिए। ओ ए कितना है 1 स्क्वायर प्लस पी ए कितना है 1 स्क्वायर, तो ये वो दोनों का भी स्क्वायर कर दीजिए तो 1 प्लस 1 ही आएगा। यहाँ पे लिख लीजिए ओ पी स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लिखे ओ पी स्क्वायर और यहाँ पे 1 प्लस 1 कितना आएगा, 2 आएगा, ठीक है। अब क्या करना है, इतना तो सॉल्व हो गया, लेकिन यहाँ पे है अभी स्क्वायर। अगर स्क्वायर को निकालना है लेफ्ट हैंड साइड में तो आपको राइट हैंड साइड में क्या करना पड़ेगा, अंडर रूट डालना पड़ेगा। अंडर रूट में ये 2 चल जाएगा, तो ये आ गया भाई आपका OP equals to under root two. फिर से पेन चेंज करके दिखा देता हूँ, आपको समझने में थोड़ी सी आसानी जाएगी। जैसे कि ये अब डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस कितना हो गया अंडर रूट टू, ये हो गया अंडर रूट टू। अब जैसे ही ये अंडर रूट टू आता है तो क्या कीजिए, इस वाले पॉइंट पे, इस वाले पॉइंट पे आपका जो कंपास है इसकी मेटेलिक जो नीडल है वो इस पे रखिए और पेंसिल जो है वो पेंसिल को ये पी पॉइंट पे इस पे रखिए, तो इसी तरह से इस पॉइंट को नीचे आप खींच लीजिए तो आपको क्या मिलेगा, जैसे कि ये यहाँ से लेके यहाँ तक कितना है अंडर रूट टू है ना, यहाँ से लेके अगर यहाँ तक अंडर रूट टू है, इसी को आप नीचे लाओगे कंपास से तो ये कितना आएगा, तो ये भी तो अंडर रूट टू ही आएगा, ठीक है। तो आपने under root two number line पे प्लॉट कर दी है सक्सेसफुली, बहुत ही आसान, इतनी इतना आसान है। अगर नहीं समझ में आया तो इसको रिपीट करके देख लीजिए, one by one step by step करके इसको देख लीजिए, समझ में आ जाएगा, कुछ भी नहीं है, सिंपल है। हाँ, अगर अगर आपको पाइथागोरस थ्योरम पता नहीं है तो मैंने पाइथागोरस थ्योरम की भी एक वीडियो बना दी है, वो भी आपने यहाँ पे डाल दी है मैंने चैनल पे, तो आप वहाँ पे जाके चेक कर लीजिए पाइथागोरस थ्योरम क्या है। बहुत ही सिंपल है, आपको ये समझ में आ जाएगा। इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां पे जाके भी आप इसको समझ सकते हैं। इसके रिलेटेड क्या है, अभी नेक्स्ट वाला प्रैक्टिस सेट है, तो आपको पॉइंट अंडर रूट टू तो आपने प्लॉट कर दिया, तो आप इसी के तरह आपको क्या करना है, उसके ही बाजू में अंडर रूट थ्री को प्लॉट करना है, ठीक है। तो इसका वीडियो मैं क्या करूंगा, नेक्स्ट लेक्चर में डाल दूंगा, आपको प्रैक्टिस सेट 1.4 वहां पे सॉल्व की गई मिल जाएगी, ठीक है। तो साथ ही में इस चैनल को क्या कीजिए, आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कर लीजिए, जैसे कोई नई वीडियो मैं डालता हूँ तो आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो thank you so much for your love and support, thank you so much for your love, ठीक है। God bless you.